Shyam Sundar Singh, dear Hindi में आप सभी का स्वागत है। आज मैं गोधूली भाग 2 10वीं कक्षा पाठ 3 भारत से हम क्या सीखे के बारे में प्रस्तुत करने जा रहा हूं। चलिए मेरे प्यारे बच्चों, वेदांतियों का भी वेदांती कहा जाने वाले एवं नाइट की उपाधि प्राप्त करने वाले महान पाश्चात्य विद्वान मैक्स मूलर के बारे में भारत से हम क्या सीखे, उनके भाषण के बारे में प्रस्तुत करने जा रहा हूं। हमारे पाश्चात्य विद्वानों में मैक्स मूलर एक ऐसे विद्वान हैं जो भारत में आकर के यहाँ की संस्कृतियों से, यहाँ की सभ्यताओं में पलकर, यहाँ के हर वातावरण से वहाँ उसके प्रति अपने मान एवं सम्मान में, विभूतियों में छा जाने वाले ऐसे पाश्चात्य विद्वान रहे हैं जिनका नाम है मैक्स मूलर। मैक्स मूलर बता रहे हैं कि भारत एक ऐसा हमारा समस्त सर्वभूमंडल से छविभूत ऐसी भूमि रही है जहां प्रकृति का सर्व संपदा से भरपूर ये धरती रही है, जिसका नाम है भारत। इस देश में हमारे मैक्स मूलर आए तो यहाँ की छविभूत को देखकर, यहाँ के दर्शन को पाकर, भारत की संस्कृतियों को पाकर उन्होंने साफ कहा है कि प्लेटो और कांट जैसे दार्शनिक के विद्वानों ने जो अपना मंतव्य दी है, अपने विचार को प्रस्तुत की है, तो उस क्षेत्र में भी भारत देश किसी से कम नहीं है। हमारा देश भारत देश, बता रहे हैं मैक्स मूलर कि हमने जो है यहाँ की हर तरह से मैं भारत का भ्रमण करके, भारत की हर दिशाओं का भ्रमण करके यदि मैं आया हूं तो सबसे नज़दीकी गांव में जाकर, गांव के नागरिकों के प्रति जाकर, उनके सानिध्यों में पलकर, उनके विचारों से प्रभावित होकर मैं अवगत हुआ हूं। और सचमुच में सच्चे दर्शन हमें जो मिलते हैं आज भी भारत के ग्राम वासियों में देखने को मिलते हैं। मैक्स मुलर के शब्दों में प्रश्न भी बनकर आता है कि सच्चे दर्शन भारत में देखने को कहाँ मिलते हैं, तो मैक्स मुलर के शब्दों में वही शब्द आते हैं जो कि ग्रामवासियों, आज भी भारत गांव का देश है जिसमें आपस में भाईचारे का संबंध और यहाँ की संस्कृतियों को प्रभावित होकर और ग्रामीणों में जो है आज भी लगाव, प्रेम, स्नेह जो भी मिलता है तो लेखक हमारे प्रभावित हुआ है इस संस्कृति को पाकर जो सच्चे दर्शन हमारे भारत में देखने को मिलते हैं। चलिए आगे हमारे मैक्स मुलर के शब्दों में, मैक्स मुलर भारत से हम क्या सीखे, तो बता रहे हैं कि यदि हम भूभाग, भूविज्ञान में यदि रुचि रखते हैं तो हिमालय से लेकर और श्रीलंका तक का विशाल भूप्रदेश आपकी प्रतीक्षा कर रहा है। यदि हम वनस्पति के जगत में विचरण करते हैं तो भारत एक ऐसी फुलवारी है जो हरकस जैसे अनेक वनस्पति वैज्ञानिकों के अनायास ही अपने ओर आकर्षित कर लेती है। भारत की छविभूत दर्शन। आगे बता रहे हैं कि हमारा आज भी भारत में मैं विचरण करते हुए यहाँ के जीव जंतुओं के प्रति अध्ययन किया तो मैंने हेकल जैसे महान विद्वानों की तरफ मैं आकृष्ट हुआ और आज तक मैं भारत के जो है समुद्र तट से लेकर अन्य कन्याकुमारी से लेकर अन्य तटों पर घूमते हुए दृश्य और छविभूत को पाया तो मैंने कहाँ पाया, तो भारत देश में पाया। यदि हम निर्वंश विद्या में यदि हम प्रवेश करते हैं तो ऐसा जीता जागता संग्रहालय हमारा भारतवर्ष ही लगता है। मैक्स मुलर, भारत से हम क्या सीखें। यहाँ की संस्कृति तो ऐसी संस्कृति रही है जिस संस्कृति में पलकर मैक्स मुलर ने इसके अगाध संस्कृति के तत्वों को पाकर यहाँ के भाईचारों का संबंध देकर, यहाँ ग्रामवासियों को दर्शन देकर, यहाँ के हर तरह से विचारों से प्रभावित होकर अपना मंतव्य व्यक्त कर रहे हैं कि भारत से हम क्या सीखे। चलिए बता रहे हैं कि यदि आप पुरातत्व प्रेमी हैं तो तुरंत उत्खनन के लिए, उसके बारे में जानने के लिए हमें जनरल कनिंघम जैसे पुरातत्व सर्वेक्षण की वार्षिक रिपोर्ट को लेना चाहिए और तब भारत के बौद्ध सम्राटों द्वारा निर्मित नालंदा जैसे विश्वविद्यालय अथवा बिहारों के ध्वंसांशों को खोद निकालने के लिए आपका फावड़ा आतुर होगा। चलिए, नालंदा जो कि हमारी कनिंघम एक ऐसे पुरातत्व विद्वत समाज के अंतर्गत आते हैं कि भारतीय संस्कृति में जो बौद्ध धर्म का पतन हो गया था, जैसे नालंदा विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय, तक्षशिला विश्वविद्यालय, अन्य हमारे भारत की संस्कृतियां जो भी यहाँ से लुप्त हो गई थी, तो अपने पुरातत्व सर्वेक्षण के आधार पर हमारे कनिंघम ने उसको उत्प्रेरित कर दिया, उसको उकेर दिया। कनिंघम ऐसे थे हमारे मैक्स मुलर, अपने विचारों के माध्यम से अवगत करा रहे हैं। चलिए आगे हम लोग इनके बारे में पढ़ रहे हैं। यदि भारतीय आपका मन यदि पुराने सिक्कों पर लगता है तो पहले जमाने के राजा और महाराजा अपने अपने जमाने के सिक्के चलवाए थे, जो सिक्के पर अपने नाम को अंकित करके जो है चलाए थे, जिसके बारे में बताया जा रहा है। अकबर जैसे राम सिया के बारे में सिक्के चलवाए थे, ताम्रपत्र से लेकर धातु पत्र से लेकर अनेक सिक्कों को चलवाए थे। आज भी यदि हम देखते हैं कि भारत वह देश रहा है जिसमें नीति कथाओं के अध्ययन में हम प्रवेश करते हैं तो भारत ही एक ऐसा देश है जहां पर नाना विध अनेक प्रकार के मार्गों द्वारा नीति कथाएं हमें प्राप्त हो सकती हैं। हमारे यहाँ तो प्रचलित कथाएं दंत कथाओं के प्रमुख स्रोत अब बौद्ध धर्म को मानने जाना लगा है। बौद्ध धर्म तो एक ऐसी संस्कृति रही है कि उसके बारे में पाश्चात्य विद्वान जो हमारे मैक्स मुलर भी बता रहे हैं कि यहाँ का बौद्ध धर्म बहुत ही ऐसी ऐसी संस्कृतियों को जन्म दिया है देश भारत की कहने क्या है। चलिए, लेकिन एक ऐसी बातें बता रहे हैं कि उदाहरण के लिए यदि हम शेर के खाल में गधा की कहावत कह लें तो यह सबसे पहले यूनान में प्रसिद्ध प्राचीन दार्शनिक हमारे प्लेटो के जो है क्रटिलस में हमें देखने को मिलती है। आइए आगे बता रहे हैं हमारे मैक्स मुलर, भारत से हम क्या सीखे, तो बता रहे हैं कि यदि हम प्राचीन प्रत्न युग में यदि प्रवेश करना चाहते हैं तो वहाँ के पश्चिमी सभ्यताओं में अनेक दंत कथाओं के रूप में हमें हर तरह से देखने को मिलेगी और सुनने को मिलेगी। बड़े बड़े विद्वान, बड़े बड़े विद्वत समाज एवं बड़े बड़े यदि हम विधि शास्त्र कानूनों में यदि जाते हैं या कानून शास्त्र के अंतर्गत हम विधि यदि हम विद्यार्थी हैं तो यहाँ के विधि संहिताओं को एक ऐसे इतिहास की जांच पड़ताल का अवसर मिलेगा जो यूनान, रोम, जर्मनी की ज्ञात विधि शास्त्रों के इतिहास से सर्वथा भिन्न होते हुए यहाँ की समानताओं और विभिन्नताओं के कारण विधि शास्त्र के किसी भी विद्यार्थी के लिए उपयोगी सिद्ध हो सकता है। वह देश है भारतवर्ष। उदाहरण के लिए हम ले सकते हैं धर्म सूत्रों या समयाचारिक सूत्रों को ही लें। वे धर्म सूत्र धर्म सूत्र, मानव धर्मशास्त्र जैसे परवर्ती विधि ग्रंथों का आधारभूत सामग्री उपलब्ध होते हैं। तो ऐसे दर्शन हमारे भारत में ही देखने को मिलते हैं। भारत से हम क्या सीखें, मैक्स मुलर। बहुत से यहाँ पर अपने विचार बिंदुओं को डाले हैं, बता रहे हैं एक एक से उदाहरण, एक एक से कथोकथन के माध्यम से प्रस्तुत करते हुए यदि हम राजनीतिक इकाइयों के निर्माण के विकास में समृद्ध प्राचीन युग के कानून के पुरातन रूपों के बारे में इधर से जो अनुसंधान हुए हैं उनके महत्व और उसके वास्तविक स्वरूप को परखने के लिए हमें प्राप्त करना है, तो इसके लिए किसका सहारा लेना होगा? भारत। भारत जहां पर ज्ञान एवं प्रकाश का देश है, ऐसा देश है भारत। चलिए, और धर्म के क्षेत्र में यदि देखा जाए तो मैक्स मुलर बता रहे हैं कि यदि धर्म के वास्तविक उद्भव एवं विकास के प्राकृतिक विकास था, अन्य चीज यदि देखा जाए तो यहाँ अन्य धर्म में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध अनेक धर्मों के लोग होते हुए भी अनेकता में एकता का प्रारूप देखने को मिलता है। हमारा देश भारत, यहाँ के विचारों से ऐसे अवगत हुए थे, प्रभावित हुए थे कि अंत में उन्हें कह देना पड़ा कि भारत से हम क्या सीखें। चलिए, एक एक से अपने मंतव्य और एक एक से विचारों का अवगत करते हुए आगे बता रहे हैं कि यदि हमें भारत के इतिहास के किसी भी अध्याय का सम्यक रूप से यदि विवेचन या स्पष्ट करना हो तो हम स्कूल और कॉलेजों में पढ़ाए जाने वाले इतिहास के सब अध्ययन मिलाकर उसका हम बराबरी नहीं कर सकते। आज मैं यहाँ का साहित्य की चर्चा नहीं करना चाहूँगा, किंतु भारत की सबसे अधिक प्राचीन जो है भाषा के रूप में जिसका नाम संस्कृत है, तो मैं पूछूं बताना चाहता हूं कि क्या कारण है कि सबसे बड़ा संस्कृत को ही महत्वपूर्ण क्यों दिया जाता है, यह सर्व अतिशय क्यों है? तो संस्कृत की सबसे पहली विशेषता बताई जा रही है कि यहाँ है प्राचीनता, जो हम लोग जानते हैं ग्रीक भाषा का सबसे बड़ा संस्कृत काल का पुराना है।
आज भी हम यदि ग्रीक और लैटिन भाषाओं लोगों की सदियों के ज्ञात और निसंदेह अनुभव करना है तो इन भाषाओं को हम प्राप्त कर सकते हैं। चलिए उदाहरण तौर पर बता रहे हैं कि यदि आग के लिए संस्कृत का अग्नि और लैटिन का इग्निस और एक ही शब्द मिल जाता है तो हम निर्भ्रांत रूप से इस निष्कर्ष पर पहुंच जा सकते हैं कि एक दूसरे को अविभक्त आर्यों का जो है अग्नि का ज्ञात हो चुका था। साथ ही यदि यह हम दर्शाते हैं कि स्लाव ट्यूटनिक भाषाओं का इस शब्द से यदि हम परिचित थे तो पहले ही कालांतर में अग्नि शब्द के लिए यहाँ शब्द को गढ़ लिया गया था। आगे चल करके यदि हम संस्कृत में मूसह, ग्रीक में मूस और लैटिन में मूस, पुरानी स्लोनिक में माइस का पुरानी उच्चारण जर्मन में मूस कहते हैं। इससे हम इस निष्कर्ष पर पहुंच सकते हैं कि उस प्राचीन युग में जिसकी कालगणना हम अपने नहीं अपितु विकास तिथिक्रम के आधार पर कहा जा सकता है। पहले से कहा जाता था कि चूहा ज्ञात था और उसका नाम मूस भी रख दिया गया था, जिससे कीट पतंग के साथ इसकी पहचान में कोई घपला न हो जाए। बहुत बहुत विचारों पर प्रकाश डाले हैं हमारे मैक्स मूलर ने, जो कि बार बार हमें आवृत्ति तो नहीं कहना चाहिए, लेकिन यह भाषण संकेत दे रहा है मैक्स मूलर का कि भारत से हम क्या सीखे। चलिए, यदि पुराने पत्थरों या कांच के टुकड़ों को जोड़ जोड़कर यदि बनाए गए पच्चीकारी के रूप में यदि चित्र के माध्यम से हम संबोधित करते हैं या बताते हैं तो वह दृश्य कहाँ देखने को मिल रहा है? भारत में। यदि हम अन्य और भी भाषाओं के रूप में ले सकते हैं, क्योंकि यदि हम भाषा संस्कृत के बाद यदि भाषा विज्ञान के द्वारा यदि हम निष्कर्ष पहुँचे तो संस्कृत की सहायता के बिना कदापि नहीं हम प्राप्त कर सकते हैं। हमारा इतिहास का यह अध्ययन प्रयत्न मानव को अपने पूर्व का वास्तविक रूप पहचानने के लिए दर्शित करता है। हम लोग पूर्व से आए हैं। हमारे जीवन की जो भी अत्यधिक मूल्यवान वस्तु है वह हमें पूर्व से मिला है और पूर्व तक पहचान लेने के लिए प्रत्येक व्यक्ति को जिसने इतिहास की वास्तविक शिक्षा का कुछ लाभ उठाया है, भले ही प्राच्य विद्या विशारद न भी हो तो यह अनुभव होगा कि ये नाना विधि स्मृतियों से भरे अपने पुराने घर की ओर हम जा रहे हैं। वह है देश भारत।
चलिए एक अन्य उदाहरण तौर पर हमारे मैक्स मुलर संबोधित कर रहे हैं कि जब हम भारत के तट पर पहुंचेंगे तो सर विलियम्स जोन्स का उस समय उनका बातों के माध्यम से, उनके विचरण के माध्यम से उन्होंने इंग्लैंड से आरंभ की हुई अपनी लंबी समुद्र यात्रा की समाप्ति पर क्षितिज में प्रकट होते हुए भारत के तट का दर्शन किया था। सर विलियम्स जोन्स एक बहुत बड़े विद्वान के रूप में जाने जाते हैं। मेरे प्यारे बच्चों, 1783 अगस्त में उसके देश के लिए मैं समुद्र यात्रा कर रहा था तो एक दिन संध्या दिन भर में देखे गए दृश्यों का जांच पड़ताल करते हुए मैंने पाया कि भारत के तट पर मैं पहुंच गया हूं। जो शीतल मंद हवाएं उन्हें छविभूत कर रही हैं। भारत को सर विलियम्स जोन्स जैसे अभी न जाने कितने स्वप्नदर्शियों की आवश्यकता है। जब अपने जहाज के लेके पर अकेले अकेले खड़े 37 वर्ष के सर विलियम्स जोन्स ने देखा था और कि किस तरह सूर्य अपराह्न सागर में डूबा जा रहा है, तो मैं उसका रूप भारत में ही ये चीज देखने को पाया, जहां पर ठंडी हवाएं, शीतल समीर पूरे वातावरण को प्रभावित कर रही थी। चलिए निष्कर्षतः हम कह सकते हैं कि मैक्स मुलर ने जो हमको अपने संभाषण के माध्यम से भारत से हम क्या सीखे, ऐसी संस्कृति को लेकर आए हैं जो यहाँ की संस्कृति, यहाँ की वातावरण, यहाँ की नैतिक शिक्षा, यहाँ के साहित्य से, दर्शन से लेकर बहुत सी जो है विधाओं में इनका अग्रणीय स्थान रहा है। इस तरह से हमारे मैक्स मुलर यहाँ की संस्कृतियों से बहुत प्रभावित हुए हैं। और आज भी कहा गया है कि नए सिकंदर को सोचकर निराश नहीं हो जाना चाहिए कि गंगा और सिंध के पुराने मैदानों में अब उसके लिए विजय करने के लिए कुछ और शेष भी नहीं बचा। इसी के साथ मेरे प्यारे बच्चों, जो मैंने इस पाठ के अंतर्गत भाषण मैक्स मुलर द्वारा रचित भारत से हम क्या सीखे, इसके बारे में मैंने आप लोगों को बताया। चलिए शेष अगले दिन के।